अनिलम्बानी की कम्पनी Reliance Infrastructure 350 मिलियन डॉलर 3,000 करोर रुपले जुटाने की तैयारी में है कम्पनी Foreign Currency Convertible Bonds FCCB के जरिये ये फंड जुटाएगी इस फंड का उप्योग कम्पनी अपने कर्ज चुकाने और नए बिजनेस जैसे की इलेक्ट्रिक पावर जेनरेशन में करेगी पिछले हफ़ते Reliance Infrastructure ने चार नई सहायक कम्पनियां शुरू की है Reliance J Private Limited RJPL, Reliance Unlimited Private Limited RUPL, Reliance EV Private Limited और Reliance Raij Private Limited RRPL अने लंबानी के मालिकाना हकवाली कम्पनियों के शेरों में तुफानी तेजी आए है सोमवार को Reliance Infrastructure के शेर 10 प्रतिशत से अधिक की तेजी के साथ 185.65 रुपे पर बंद हुए दिन के कारोबार के दौरान शेर 192.15 रुपे तक पहुँचे इसके अलावा, Reliance Power के शेर भी 4 प्रतिशत से अधिक की तेजी के साथ 26.07 रुपे पर बंद हुए Reliance Infrastructure 3000 करोल रुपे जुटा कर अपने करज को चुकाने और Electric Power Generation जैसे नए बिजनेस को शुरू करने की योजना बना रही है ये कदम कमपनी के वित्ती अस्थिती को मजबूत करेगा और नए अफसरों की तलाश में मदद करेगा Reliance Infrastructure की सहायक कमपनियां Electric Power Generation, Information Technology Consultancy, Infrastructure और Fuel Transport के लिए वीकल्स की manufacturing जैसे बिजनेस पर फोकस करेंगी Reliance EV Private Limited, REVPL को Automobiles और उससे जुड़ी activities के लिए बनाया गया है कमपनी को Ministry of Corporate Affairs से Certificate of Incorporation मिल चुका है Reliance Infrastructure और Reliance Power के शेरों में हालिया तेजी ने निवेशकों का ध्यान खीचा है Reliance Power के शेरों का बावन हफते का हाई लेवल 34.35 रुपय है जबकि लो लेवल 13.80 रुपय है कमपनी की वित्ती अस्थिती में सुधार और नए बिजनेस के अफसरों की तलाश में ये तेजी दिखाई दे रही है Reliance Infrastructure के इस कदम से कमपनी की वित्ती अस्थिती में सुधार होगा और नए बिजनेस में व्रिद्धी के अफसर मिलेंगे इससे निवेशकों को भी फाइदा होगा और कमपनी की मार्केट वैल्यू बढ़ेगी पिछले साल अगस्थ में कमपनी ने 123 रुपे प्रती शेयर पर FCCB के रूप में 400 मिलियन डॉलर जुटाने के प्रपोजल को मंजूरी दी थी हालांकि बाद में इस प्लान पर आगे नहीं बढ़ा गया अब कमपनी ने प्लान के साथ आगे बढ़ रही है और इससे उसके भविश्य की संभावनाएं बढ़ रही है डिस्क्लेमर, एक्विटी न्यूस का विजन भारत में वित्तिय साक्षर्ता को बढ़ावा देना है हम जो सामगरी पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है हम से भी पंजी कृत वित्तिय सलाहकार नहीं है इसलिए हम कोई निवेश या वित्तिय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे कृपया अपने वित्तिय निवेश के लिए किसी से भी पंजी कृत वित्तिय सलाहकार से परामर्श लें